आपके लिए बहुत जल्दी बना देता हूं मार्केट फ्लोज होने के बाद ही ताकि आप लोग के बाद बहुत टाइम रहे अनलाइसिस करने के लिए ठीक है तो आज का टॉपिक है कि कल किस तरह से हम बैंक निफ्टी को ट्रेट करेंगे देखिए मेरा लास्ट वीडियो आप जाके एक बार उठाके चेक कर लीजिए कि मैंने आपको बोला था कि बहुत बड़ा मूव आने वाला बैंक निफ्टी है क्योंकि एक दो तीन चार पाच दिनों से बैंक निफ्टी एक ही रेंज में था तो एक हमें 600 पॉइंट के ऊपर एक रेली मिल सकता है देखिए आज बैंक निफ्टी ने कितने पॉइंट पे क्लोस किया है अब देखिए यहां पर लगभग यहां से लेके यहां तक कितना पॉइंट हो जाता है गैप अगर मिला देते हैं तो 700 पॉइंट की करीब हो जाता है लेकिन गैप अप को तो हम पकड़ नहीं सकते क्योंकि वो गैप अप हो जाता है तो नॉर्मली अगर देखे तो फिर भी हमें बहुत अच्छा एक पॉइंट मिला है बैंक निफ्टी में 500 से 500 पॉइंट की करी तो यह रैली एक्सपेक्टेट था तो इसी टाइप की पहले ही जाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरा एनलाइस पूरा देखिए वीडियो को पूरा देखिए आपको समझ में आजए अगर क्यों यह रहनी होने वाला है और आप लोग थोड़ा पहले बाग का दिनी तुरां थ्रिवर्स हो गया फिर गैप डाउन खुल गया तो एक बहुत अच्छा क्लोजिंग हमें मिला है उपर से हम थोड़ा अगर पीछे के टाइम पर देखेंगे तो यहां पर एक रेजिस्टेंस जोन और एक डिमांड जोन भी था आप देखिए एक सेक अगर गैप डाउन भी खुलता है फ्रैट खुलता है तो हम उपर की टाइप का ट्रेड ही ज्यादा फोकस पे रहेंगे तीक है अभी 15 मिल्स के चार्ट पर देखते है हम कल बैंक निफ्ट को किस तरह से ट्रेट कर सकते है देखिए बैंक निफ्ट में हम शौर्ट ट्रेट तब ही लेंगे जब इस ट्रेंड लाइन को बैंक निफ्टी ब्रेक करेगा यह जो ट्रेंड लाइन आप दिख रहे है आपको इस ट्रेंड लाइन को अगर बैंक निफ्टी ब्रेक करता है देखिए ट्रेंड लाइन का ब्रेक करने का मतलब यह नहीं होता है कि यह अब साइ साइडवेज रहता है साइडवेज रहता है यहां से ऊपर से एक ट्रेंड लाइन आता है उसके बाद क्रोस करकर निकल जाता है फिर से यह अपना ट्रेंड कॉंटिन्यूएशन पे चला जाएगा तो यह अद्वांस प्राइस का टॉपिक है में कभी आपके लिए वीडियो य इसके नीचे अगर एक 15 मीट का कैंडल क्लोज होता है इस बार सिर्फ क्लोज होने से नहीं होगा क्लोज होगा और इसके बाद अगर प्राइस एक्षन बनाएगा तभी हम शॉट करेंगे क्योंकि अभी अभी बुल का सेंटिमेंस बहुत हावी है बेर्स अभी उतनी जल्द तो मार्केट में एंट्री नहीं करेंगे क्योंकि अभी वहाँ पर उस जोन तक बैक निफ्टी गया नहीं कि बेर्स पूरी तरह के से एंट्री कर जाए अगर यह 50,000 चला जाता तो शायद बेर्स एंट्री करते लेकिन अभी बेर्स के एंट्री के लिए उनको प्राइस एक के नीचे एक प्राइस एक्षन बनाएगा तभी हम शॉट करेंगे लॉंग कप कर सकते हैं देखिए यह तो एक तम बिसिक अनलाइसिस हो गया अगर कल बैंग निफ्टी फ्लैट खुलता है खुलते इस जोन को क्रॉस करेगा यह हमारा एसल रहेगा वान इस्टू का हमारा टार्गेट रहेगा क्यों उपर की तरफ कोई अभी रिजिस्टेंस नहीं ही है तो कहां तक बैंग निफ्टी जाएगा यह किसी को नहीं मालूम ना आपको ना हमको ना बैंग निफ्टी खुद को तो यह कही तक भी जा सकते हैं इसलिए हम लास स्विंग को अपना जिए ऑके रिटेल्स को ड़ाया उनको निकाला फिर ये रैली कंटिन्यू किया इसलिए लास स्विंग को स्टापलोस रखना बहुत जरू है आपने मानी यहां पे एंट्री की आ है तो लास स्विंग यह हो जाता है यह आपका शुप लास हो गया आपका टार्गेट वान स् फ्रेम के फॉलो कर रहे है अगर आप 5 मिनिट की एकाओइटिंग लास्ट सुिंग रखे जैसे यह जो जो जोन था इसका लास्ट सुिंग यह हो गया यहां पर आप सल के देखे फिर भी आपका सल बजग गया है तो लास्ट विंग को हमेशा असल रखने की ट्राइग कीजिए फेल करते हुए 1 is to 2, 1 is to 3, देखते हुए चलेंगे कितना दूर जा सकता है यह, अगर कल gap down open होता है, तब आपके लिए मैं फिर से बतारो बहुत अच्छा सिनारिय ही होगा, क्योंकि यह जो जोन है, यह अभी buyers छोडने वाले हैं नहीं, आप mark कर लिजे मेरी बात, अगर अगर कल gap down open होता है, तो आपको खुलते ही एक buying pressure देखने वाली बात है, देखे, हमारा अभी का target जो है, पोजिशनली वो निकल क्या है, अगर इनकेस अगर gap up open होता है, तब थोड़ा सा market volatile हो जाएगा, क्यों हो जाएगा, अगर 40,500 में खुलता है, तब आज जिन्होंने यहां से इतना शांदार rally catch किया, उपर से कल gap up खुल रहा है, तो वो लोग profit booking करेंगे, profit booking करके market थोड़ा नीचे आएगा, फिर से buyer activate हो जाएगे, उपर ले जाएगा, फिर से ऐसे करते करते कल sideways हो जाएगा, अगर gap up खुलता है, या फिर हम देखेंगे price action क्या कहते, अगर market का sentiment बहुत हाई है, तब आप gap up खुलते ही, अगर sustain कर लेता है, उसके बाद निकलता है, तो यह 700 तक भी जा सकता है, लेकिन positionally basis इस week पे हम 40,700 तक देख रहे हैं, यह था bank nifty analysis, और अगर short हम तभी करेंगे, अगर 40,100 के नीचे कोई price action मनाता है, यह zone buyers उतने आसाने से छोड़ने वाला है नहीं, तो इसके नीचे price action चाहिए हमें, हमें यहाँ पे इसको रूखना चाहिए, price action चाहिए, तभी हम short करेंगे, यहाँ फिर अगर आपको कल बहुत बढ़ा gap down मिल जाता है, gap up मिल जाता है, तब आप थोड़ा shooting start देखके, यहाँ पे short कर सकते हैं, इस भटा देता हो फिर से, positionally basis में bank nifty बहुत अच्छे जगा पर closing दिया, यहाँ पर bank nifty बहुत दिनों से try किया, इसके उपर closing देने के लिए, और यह जो था 40,160, यह पिछला एक अच्छा बहुत strong resistance था, excuse me, इसके उपर bank nifty गया, तो अच्छा closing भी दिया, तो हम में एक बड़ इस angle मानते, angle बना के इसको उपर breakout दे रहा है, कल अगर एक अच्छा breakout, देखे, buyers अभी चाहेंगे कि वो अपना zone defend करे, और market को थोड़ा और उपर ले जाए, beers कब आपको मालूम है, कब fully activate होंगे, जब bank nifty इस zone के अंदर आ जाएगा, जब bank nifty इस zone के अंदर आ जाएगा, त तब buyers यहां पर बहुत अच्छी तरह से activate होंगे, तब buyers उतना odd try नहीं करेंगे, क्योंकि नीचे से बहुत दूर चला गया होगा, फिर buyers आएगे, फिर market को नीचे ले आएगे, लेकिन अभी आप खुलते ही short मत कीजिए, देखे, short करना अभी आपके लिए शोभा नहीं यहां पर आपको देखना पड़ेगा, bank nifty का price action में, अपने instagram पर अपडेट करूँगा, आप वहां पर जूर जाएगे, यहां पर खुलता है, तो हम shooting start देखेंगे, यहां sustain करके निकलता है, तो हम ऊपर की तरफ देखेंगे, और gap down खुलता है, तो खुलते ही आपको buying pressure कर रहा था, और आज इसके ऊपर बहुत अच्छी तरह से successfully breakout दिया है, और closing भी किया है, तो हम निफ्टी का next target निकलके जो आ रहा है, कम से कम इस zone तक निकलके आ रहा है, कि 880 यह 900 तक, 17,880 यह 900 तक एक target निकलके आ रहा है, तो मैं positional लेके गया हूँ, देखते हैं क्या होता पर डालता रहता हूँ, और आपको अगर देखना है कि मैं कहां trade लेता हूँ, तो comment करना मत भूलिएगा, मैं next time से try करूँगा, कि मैं अपना life trading का कुछ वीडियो आपके साथ share कर पाऊ, ठीक है, चले आज के लिए इतना ही, take care, bye bye